जय हिंद। इस वीडियो में देखने वाले हैं गांधी जी से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्न आरआरबी ntpc में और ग्रुप डी। आरआरबी ntpc में लगातार इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं डेली, तो इसको एक बार ज़रूर देखना है और टॉप 67 प्रश्न है। तो चलिए पहला क्वेश्चन है, देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का जन्म स्थान कहाँ है? सही आंसर होगा पोरबंदर, गुजरात में। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ था? सही आंसर होगा 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर, एट्टी सिक्सटी नाइन। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर होगा 2 अक्टूबर को। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने unto the last this last को गुजराती में अनुवाद करने पर शीर्षक का नाम क्या दिया था? सही आंसर हो जाएगा सर्वोदय 1908। अगला है, सत्य के साथ मेरे प्रयोग की कहानी, the story of my experiment with truth या माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ, इतना भी पूछा जा सकता है। सही आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी द्वारा लिखा गया है। अगला, हिंद स्वराज किनकी पुस्तक का नाम है? सही आंसर होगा महात्मा गांधी। अगला है, यंग इंडिया और नवजीवन साप्ताहिकी की शुरुआत कब किसने की थी? सही आंसर होगा महात्मा गांधी ने। करो और मरो का नारा किसने दिया था? सही आंसर होगा महात्मा गांधी जी ने। अगला क्वेश्चन है, करो और मरो का नारा गांधी जी ने किस आंदोलन के दौरान दिया था? सही आंसर होगा भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। अगला क्वेश्चन है, भारत महात्मा गांधी ने पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग कब किया था? सही आंसर होगा सितंबर 1906 दक्षिण अफ्रीका में। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी द्वारा शुरू किए गए नए साप्ताहिक का क्या नाम था? सही आंसर होगा इंडियन, इंडियन ओपिनियन 1904 में किया गया था। अगला देखते हैं, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में कितने वर्ष रहे थे? सही आंसर हो जाएगा 21 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए लौटे थे? सही आंसर हो जाएगा 9 जनवरी 1915 में, और 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने किस एक्ट को काला कानून कहा था? सही आंसर होगा रॉलेट एक्ट को। अगला है, किस एकमात्र कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता गांधी जी ने की थी? सही आंसर होगा 1924 में बेलगांव तैंतालीसवां अधिवेशन। अगला है, महात्मा गांधी और उनके स्वयंसेवकों ने दांडी मार्च कब शुरू की थी? सही आंसर होगा 24 मार्च 1930। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम से दांडी की यात्रा कितने दिनों में तय किया था? सही आंसर होगा 24 दिन में। अगला है, साबरमती आश्रम कहाँ पर स्थित है? सही आंसर होगा अहमदाबाद। अगला है, दांडी मार्च किस आंदोलन के नाम से जाना जाता है? सही आंसर होगा नमक सत्याग्रह।
अगला क्वेश्चन है, नमक कानून तोड़ने के लिए गांधी जी ने कौन सा आंदोलन चलाया था? सही आंसर होगा सविनय अवज्ञा आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के साथ नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? सही आंसर होगा सरोजनी नायडू ने। अगला है, दांडी मार्च के साथ कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? सही आंसर होगा सविनय अवज्ञा आंदोलन। अगला क्वेश्चन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुआ था? 1930 में हुआ था। अगला है, गांधी इरविन समझौता कब हस्ताक्षरित हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था, 1931 में हुआ था और गांधी जी और लॉर्ड इरविन के बीच हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने कांग्रेस की अध्यक्षता कब की थी, कब छोड़ी थी? तो सही आंसर होगा 1934 में। और महात्मा गांधी फिर से सक्रिय राजनी-, राजनीतिक में कब से लौट गए थे? तो 1936 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का पहला अनशन भारत में गांधी जी का दूसरा, दूसरा सत्याग्रह कहा गया, कहाँ हुआ था? सही आंसर होगा अहमदाबाद में। किस आंदोलन में, यहाँ होगा किस आंदोलन में भारत में महात्मा गांधी का पहला आंदोलन था? तो सही आंसर होगा चंपारण सत्याग्रह। भारत में गांधी जी का तीसरा सत्याग्रह कहाँ पर हुआ था? सही आंसर होगा खेड़ा सत्याग्रह। और सत्याग्रह सभा की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी ने की थी। 1932 में अखिल भारतीय हरिजन समाज किसने शुरू किया था? सही आंसर होगा महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किसने कहा था? सही आंसर होगा विंस्टन चर्चिल ने। रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? सही आंसर होगा महात्मा गांधी जी ने। और महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने दी थी। यहाँ देखिए, महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा था? सही आंसर होगा रविन्द्रनाथ टैगोर। अगला है, सुभाष चंद्र बोस को देशभक्त किसने कहा था? महात्मा गांधी ने कहा था। चंपारण सत्याग्रह कब शुरू किया गया था? सही आंसर होगा 1917 में बिहार के चंपारण जिले में। अगला क्वेश्चन है 1920 में महात्मा गांधी जी ने किस आंदोलन की शुरुआत की थी? सही आंसर होगा असहयोग आंदोलन। पूछे असहयोग आंदोलन कब शुरुआत किया गया था? तो 1920 में किया गया था। किसने कहा कि ऐसे जियो जैसे कि तुम कल मरने वाले हो और ऐसे सीखो कि तुम हमेशा के लिए जीने वाले हो? महात्मा गांधी ने कहा था। अगला क्वेश्चन है, आज़ादी का कोई अर्थ नहीं यदि इसमें गलतियां करने की आज़ादी शामिल ना हो, या किसी या किसने कहा था? तो महात्मा गांधी ने कहा था। नेक्स्ट है, पहले भी आपको अनदेखा पहले आपको अनदेखा करेंगे, फिर वह आप पर हंसेंगे और आपसे लड़ेंगे और फिर आप जीत जाएंगे। यह किसने कहा था? महात्मा गांधी ने कहा था। नेक्स्ट है, क्रूरता का उत्तर क्रूरता से देने का अर्थ है अपने नैतिक एवं बौद्धिक पतन को स्वीकार करना। यह कथन किसने कहा था? महात्मा गांधी ने कहा था। नेक्स्ट है, स्वाद का वास्तविक स्थान जीभा मतलब जीभ नहीं बल्कि मन है, किसने कहा था? महात्मा गांधी ने कहा था। टाइम मैगजीन ने किस वर्ष में महात्मा गांधी जी को मैन ऑफ द ईयर घोषित किया था? सही आंसर होगा 1930। महात्मा गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? सही आंसर होगा दूसरे गोलमेज सम्मेलन 1931। महात्मा गांधी ने पोस्ट डेट डेट चेक किसे कहा था? सही आंसर होगा क्रिप्स मिशन 1942। किस कारण गांधी जी ने केसर ए हिंद की उपाधि छोड़ दी थी? तो जलियांवाला नरसंहार। और जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तेरह अप्रैल 1919। ये भी याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी ने निजी सचिव कौन थे? महात्मा गांधी जी के निजी सचिव कौन थे? माधव देसाई। और महात्मा गांधी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? लियो टॉल्स्टॉय। और महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। अगला है, भारत भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में किस अवधि को गांधी युग के रूप में जाना जाता है? तो 1915 से 1948। महात्मा गांधी की हत्या किस स्थान पर हुई थी? सही आंसर होगा बिरला भवन के बगीचे में। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने किया था और 30 जनवरी को शहीद शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, गांधी स्मारक संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? सही आंसर होगा साबरमती आश्रम, अहमदाबाद। गांधी स्मारक संग्रहालय का डिजाइन किसने तैयार किया था? सही आंसर होगा प्रसिद्ध वास्तुकार चार्ल्स कोराया ने उन्नीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी स्मारक कहाँ पर स्थित है? राजघाट, दिल्ली। और दिल्ली किस नदी के किनारे है? यमुना नदी के किनारे। अगला है, महात्मा गांधी ने भारत में अपना पहला जनसभा कहाँ दिया था? सही आंसर होगा वाराणसी में पहला अपना जनसभा किया था, वाराणसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका के किस railway स्टेशन पर गांधी जी को ट्रेन से फेंका गया था? सही आंसर होगा पीटर मारित्सबर्ग। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन दांडी मार्च में महात्मा गांधी के साथ था? सही आंसर होगा बे मिलर। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने दांडी समुद्र तट पर नमक कानून का उल्लंघन कब किया था? सही आंसर होगा 12 मार्च 1930। ये भी इंपॉर्टेंट है, डेट भी इंपॉर्टेंट है, 12 मार्च 1930। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? सही आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू ने।
अगला क्वेश्चन है, फिनिक्स फर्म की स्थापना किसने की थी? सही आंसर होगा महात्मा गांधी ने। अगला है, महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना की थी। जब वे कहाँ थे? जब से जहाज से इंग्लैंड से जहाज से इंग्लैंड दक्षिण अफ्रीका यात्रा कर रहे थे तभी। अगला है, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ के रचनाकार महात्मा गांधी है। अगला क्वेश्चन है, दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का विरोध किया था? सही आंसर होगा तीन सौ पचासी किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन शामिल थे? तो राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह शामिल थे। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? सही आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस। और इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।